So, कुछी दिन पहले मैंने community poll डाला था और मैंने पूचा था what should I tame next in Ark Mobile तो तुमने यार Quetzal को सबसे ज़्यादा vote दिये थे So, या आज हम लोग tame करने वाले Quetzal को और yes, यह रहा है यार मेरा नयाबतार So, hey what's up guys, it's me Zo and we are back तो आज हम लोग खेल रहे हैं यार के survival और आज हम लोग जाने वाले Quetzal को tame करने जैसे कि मैंने अभी अभी बिताया तो मैं लेके जाने वाला हूँ यार अपने साथ यह सारा सामान और तुम लोग देखी सकते हो कि यह सारा यार एकदम मतलब वह वाला सामान है ascendant level का और साथ मैं मैं लेके जा रहा हूँ इस Argentavious को actually मैं इससे तो नहीं tame करने वाला हूँ क्योंकि यार इसके अपर बैटके कुछ problems आते हैं वो मैं तुमको वीडियो में बताऊंगा और फिर उसका उपाय भी बता दूँगा तो सबसे पहले मैं तुमको बता देता हूँ अभी मैं Red Oblix में आया हूँ और यहां पे यार Quetzal एक ना एक तुमको जरूर मिल जाएगा 100% मिल ही जाएगा तो अभी यार हम लोग वही देखने जाने वाले हैं और मैं इस पर ही जाने वाला हूँ अभी क्यूंकि यार इसका stamina बहुत जाता है और speed भी यार काफी ज़्यादा बड़ी है सो चलो चलते है ओके तो हम लोग यार काफी ज़्यादा उपर तो आ चुके है मतलब यह ज़्यादा उपर तो नहीं है बट इस level पे यार वह मिल जाते है तो तुमको बस यहाँ चारों तरफ देखना है और ओके तो यार मेर को दिख भी गया तो इस तरीकी से यार तुम लोग ढूंड सकते हो और ज़्यादा टाइम नहीं यार तुमको ज़्यादा से ज़्यादा पांच मिनट लग जाएंगे इसको ढूंडने में तो फिलाल इसका level तो है यार 3 काफी कम है फिलाल बट हम लोग यार इसी को tame करेंगे और इसको यार कम level का tame करेंगे क्योंकि मैं तुमको इसका reason एगले से अगले कि सी ना किसी वीडियो में बता दूंगा अभी फुलाल हम इसकी को टेम कर लेते हैं और यह देखो कहा यार मैं ग्रिफन भी ले कर आई हैं तो वह बात मैं तुंको अब बता देता हूं कि क्या होता है अब तुम लोग ग्रिफन पर बैठके एम भी कर सकते हो महलोब अपने वैपन का यूज़ कर सकते हो और एक और खास बात कि यार तुम लोग यह जो सकार है मतलब जो यार इसने गले में कॉलर डाइप लगा के रखा है तुम लोग इसका भी यार यूज़ कर सकते हो तो यह वाला यार 39 लेवल का इसका stamina काफी जाता कम है बाकि यार इसकी speed हो गारे ठीक है तो अभी दिखा देता हूं मैं क्या क्या लेकर जाने अलों के ज्यादा कुछ समान नहीं है मेरे पास ओके तो यार अब चलते है जल्दी से उसको tame करने ओके तो यार मैंने उसको tame तो कर लिया था मतलब knock तो कर लिया था और वीडियो में मैंने यार वो portion नहीं डाला क्यूंकि यार वो मर गया और मतलब क्या बोलू यार स्वैम वाले area में चला गया तो मैं फिर से आओ यार यार यहां पे और फिर से अभी एक और ढूंडने की कोशिश कर रहा हूँ और साथ में मेरे को मिल भी गया था तो यहां कहीं पे यार मेरे को दिखा था वो और ओके तो यह रहा सामने और अब यार हम लोग इसको टेम करने वाले हैं मैं तुम को बता देता हूँ पहले अर झाम नहीं आता है यार इसकी टेमिंग करने के लिए बागी यार इसका एक और तरीका है बट वो काफी जादा टफ है यार अगर तुम लोग RG से भी करना चाहते हो तो फिलाल यार हम लोग जाता तो टफ में नहीं जाएंगे अभी नॉर्मल से ही करेंगे तो अभी मैं Griffon पर बैट गया हूँ और इस पर जाने वाले हम लोग तो एक काम करता हूँ पिछली बार यार इसका खाना खतम हो गया था इसको दे देता हूँ थोड़ा सा और अभी यार मैं साथ में यार में को प्राइम मीट और भी कोलेक्ट करना पड़ेगा बट कोई बात नहीं बागी यार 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 यहाँ गरतया फायदा बता देता हूँ तो अभी तुमको थोड़ देर में पता लग जाएगा फिला यार थोड़े से इसके पास जाते है और ओके तो यार इसको मैं उस तरफ धखे लूँगा मतलब पीछे की तरफ ताकि यार ये पीछे की तरफ जाए मतलब अब्यस्टी बात है यार पानी में गिर गया तो ये पता नहीं टेम होगा की नहीं तो ओके अपने आप मुड़ गया तो यार अब मेरी कोशिश रहेगी इसको हैट शॉट देने की तो ये ही ट्राय रखूँगा और अभी मैं बता देता हूँ तो ये देखो यार तुम लोग गन भी स्विच कर सकते हो ग्रिफन के उपर बैट कर और इस तरीके से तुमको फायर करना है और ओके तो ये भागना शुरू भी हो गया तो इस तरीकी से यार मैं तुमको बता रहा था कि ये तुम लोग यार ग्रिफन में ही कर सकते हो और उसमें नहीं कर सकते हो इवन तुम लोग यार यही ट्रिक तापे जारों के साथ भी कर सकते हो पर यार वो बहुत जादा स्लो होता है इस मामले में तो अभी चलते हैं आगे और ओके तो यार ये थोड़ी थोड़ी देर के लिए इस तरीके से पुजैसिव हो जाता है तो अभी मैं इसको देता हूँ है जल्दी से इसको टेम करते हैं पर हाँ गाईज यार इसके भी कुछ नुकसान है मैं तुमको बता देता हूँ तुम प्रॉलम है इसके साथ बाकी तुम लोग यार अंदाजा लगा के भी काम कर सकते हो तो अभी जैसे कि तुम लोग देख रहे हो यार यह आगे तो जा रहा है तो आगे यार मैं बढ़ सकता हूँ ग्रिफन से बट यार जब यह लेफ्ट राइट जाता है तो मैं यार लेफ् काम नहीं है फिलाल तो अभी यार मैं इसको फोर स्वीड कर रहा हूँ और शायद अब जल्दी से बढ़ जाएगा ओके बढ़ रहा है यार काफी स्पीड में तो अभी अब मैं मैं एक और बात बता देता हूँ यार तुमको जैसे कि तुम लोग यार पे देख रहे हो यार सिम्पल सिम्पल यार इसको नौक करना है तो अभी यार काफी ज्यादा मस ताब आ जा ही यार इसके लगने की और अरे भाई-साब यार यह इस तरीके से करने लगा ना तो मैं टेम नहीं कर पोंगा इसको क्योंकि स्पौन एरिया में जा रहे यार मनलोब स्वैंप एरिया म तो अभी ओके ये पुजैस्टी हो गया तो आई थिंक यहां पर नौक करना इसको ठीक होगा तो ओके अभी मैं एक और मारता हूं और आई होप अब तो हो जाना चाहिए ओके तो अभी लग गया इसको और अभी कहा गया रहे ओके तो यार यह नीचे गिर गया है शायद ओके नहीं दिखाई दे रहा है अपने आजू आजू तो यह नीचे गिर गया है मुझे दिख गया तो वह रहा यार नीचे और यहां पे काफी जाता लाग होगा यहार मेरी ग पताते हैं यहां पे काफी जहता लाइग होगा और देखो यार बिलीच से वो किस तरीके से यार उपर उठा हुआ है तो अभी क्या करते हैं अभी हम लोग यार इसको टेम करते हैं और में को यार इदर ध्यान भी रखना पड़ेगा थोड़ा स्पाइक बगारा लगानी पड जाएगा तो इसको मैं मार लूँगा जल्दी से něस घिंग तो यह स्मार दिया तो अभी देख लेया इसे मकशाब क्या गजव का प्राय मीट मिला यार vast surprise मिला है मैं तो यह देखिए यार यह लगबग 2013 है प्राय मीट टोटल और अभी मैं क्या क्रता हूं अभी यहा rescat यह एक बार मैं देख लेता हूँ कि कहां पे आता है ओके यहां पे तो यहां पे मेरे को चाहिए यार ओके मेरे को थोड़ सा हाइड चाहिए रहेगा तो यह काम करता हूँ मैं देखता हूँ यार मेरे पास हाइड है कि नहीं फिलाल मैं अपने ग्रिफन में यार कुछ भी नहीं लेखे आता मेरे को यार इतनी याद है तो अभी मैं देखी लेता हूँ और ओके तो नहीं है बहुत वड़िया तो अभी क्या करते हैं अभी पेड कारते हैं और हाइड का इंतिसाम भी यहीं से हो जाएगा क्योंकि यह देखो हमारे फिनोमिना घूम रहे हैं तो इनसे यार पहली यार इतना अच्छा हुगा है हमार साथ कि यह पहली बारी में यार 93% टेम हो चुका है तो बहुत वड़िया अभी क्या करते हैं अभी मेरे को पस इसको डिफेंस करना हैं क्योंकि मैंने पाइक्स अभर अब मैं पाइक्स नहीं मनाने वाला क्यूंकि उसमें फाल टू तुम लोग यार रेक्स का कीबल भी यूज कर सकते हो हलाकि यार मेरे को परसनली बताओं तो मुझे लगता है यार सबसे ज़्यादा फास्ट हर चीज यार सिर्फ इस से होती है प्राइम मीट से होती है तो तुम लोग यार उसका यूज भी कर सकते हो फिलाल यार इसको मैं मार देता हूँ क्योंकि मेरा ग्रिफन भी यार खत्रे में है और ओके तो मार दिया और इसको मार ही देते यार और ओके तो फाइनली यार हमने टेम कर लिया अपना क्वैट जिल और भाई साब यार तुम लोग देख सकते हो कितना जादा बड़ा साइज इसका तो अभी मैं इसको ले लेता हूँ और आइटिंक ये मेरे को फॉलो रहेगा इसको यार यहां पर डाल देता हूँ तो देख लेता हूँ ये मेरे को फॉलो रहेगा की नहीं ओके तो फॉलो ड़ा बनाना मैन तो ओके जिसको नहीं बदह यार मेरा नाम बनाना मैं था इस गेम में और ओके तो अभी चलते हैं हम लोग अपने ग्रिफन पर और ये मेरे साथ आजाएगा और ओके तो हम लोग पॉहंच चुके हैं यहां पर और अभी मेरा ये आते होगा ओक्या आ गया तो भाई साव इसने तो नशे करके रखे है कुछ से और इसको रोक देते हैं और अभी यार ये रुक जाएगा I think भाई बैट जाए यार I hope यार आज का एपिसोड तुम सभी को पसंद आए हो Make sure आप वीडियो को लाइक करना चैनल पे नगे तो सब्सक्राइब करना है ना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में